प्रेंड्स मेरी लम सर्मा स्वागत करते हूं अपने यूट्यूब चैनल पे आप सब दोस्तों का तो यह देखें प्रेंड्स इस मेंडिस्नल प्लांट सब बहुत हैण बहुत हैं इसंगे से करता है तो इन सार बोट में आज में ножमे को लगा दूगम तो चले बात करते हैं इस प्रेंट की बारे थे तो सबसे पहले में बता दुँ तो यह एक अर्याज है हुआ है और यह गठी समय बहुत ही जादा करता है अर यह गठिया में भी बहुत ज़ादा अपय gekrट helps और ये ब्यूटी प्रोड़क्ट में हमारे स्कीन के लिए बालों के लिए हमारे हेल्थ से संबंधी थी, बहुत थी, सारे चीजों में इसका यूज किया जाता है इस एलोवेरा को, तो आप देख सकते हैं इस मेडिशनल प्लांट को, कि मैंने छोटे सिपोर्ट में लगाया है यह देखिए बच्चों खेलने वाली बालटी इसमें लगाया है, और जमीन में भी मैंने लगाया है तो यह छोते छोटे जो देख रहे हैं मैंने जमीन सही लिया है तो आज मैं इन सब को इस पॉर्ट पे लगा दोंगी तो चलिए बात कर लेते हैं हम इस प्लांड के कियर टीप्स के बारें तो मैंने तो फ्रेंड इसका कोई भी केर नहीं किया है आप देख सकते हैं किवल वेल्डन थोड़ी से मिट्टी इसकी रहनी चाहिए और और कुछ भ में साइड चाहिए में ब्लैक ब्लैक लग जाते हैं लेकिन मेरी पतियों को दिखिया कितनी सुंदर कितनी ग्रीन ग्रीन है और एक बार भी मैंने फटलाइजर नहीं दिया है और यह प्लांट में अपने छोटा सा ऐसा वाला मैं अपनी दोस्त के हां से लाई थी और उसी से एक दो गमले तो इतने बड़े-बड़े हो गया थे कि मुझे गमले को भी तोड़ना पड़ा और प्लांट को भी फेटना पड़ा तो इसलिए अब मैं क्या करती हूं कि छोटे-छोटे ही पॉट में इसको लगा दो फ्रेंट्स तो आज फिर मैंने यह छोटे से चार ज्याटी उसमें लगा दे छेलिए बात कर लेते हैं लेटमट की बेडा को हम पर रखें तो फ्रेंड्स इसको ज्यादा अड़ा नहीं रखें आप इसे जुप मिलना चाहिए और मैंने भी इसे ऐसी जगह पर रखा जहां इसे झुप मिलती रहती है और देख सकते हैं तेज सा सेड़ी एरिया भी रहे और इसे दूप भी मिलता रहा है और अगर आप फटिलाइजर देना चाहते हैं तो बाली कंपोस्ट हुआ और इसमें थोड़ी सी आप गुबर की खाथ भी दे सकते हैं या तो फिर शर्सो खली भी दे सकते हैं पर मैंने तो कुछ भी नहीं दिया है और मेरा प्लांट ऐसे ही इतनी हंदी इल्दी है और कई दोस्त बोलते हैं यह देखी फ्रैंट्स यह सब इतने मोटे मोटे मैंने इस इसमें से देख लीजिए अभी अभी ही काटा है तो यह कोई जरूरी नहीं है कि जमीन मेरा तभी बड़ा-बड़ा होगा यह देखिए इसी छोटे से पॉट से हमने अभी अभी काटा है कि यह बड़ा के गीद रहा था तो मैंने सुचा कि चली मैं आज इस कायूज भी करूंगी और इस प्लांट के आरे में भी आपको बताऊंगी वैसे तो सभी लोग अपने घरों में लगाए होंगे और सभी लोग जानते भी हों लेकिन चली में थोड़ा बहुत बता देती हैं हैं तो देगे फ्रंट यह तो मै इस तरह से चोटे-चोटे चोटे से और और चोटे चोटे रहें तभी आप निकाल लीजिये लेगिए जैसे घीवाला है इससे खोड़ा है लगा लाती है इस से खोड़ा से बढ़ा हो गया है तो बहुत से लगाया है और बोर सा रिट कि इस एलोवेरा का जो यह fertilizer हमारे plant के लिए रामबान है रूटिंग हर्मोन में तो आप जानते ही है कि अलुवेरा को हम लेते हैं तो उससे अच्छा है कि जो इस एलोवेरा का fertilizer है इसको आप बॉटल में भार के भी आपने सभी प्लांट में स्प्रे भी कर सकते हैं या तो फीर डाइयेक्ट इस तरहीक से थोड़ा-थोड़ा करके डाल by सकते हैं इस तरीक से हुआ थैङ्य है तो इस तरीके से जाम डाल भी सकते हैंड तो एलोवेरा का फाटिलाइजर जो है सबसे अच्छा है क्योंकि यह इसको डालने से हमारे प्लांट के कोई कीड़े मकोड़े नहीं आएंगे और प्लांट भी हमारा बहुत ही स्वास्त रहेगा इस तरीके से यह हमारे स्वास्त के लिए फैदेमंद है तो यह हमारे नहीं जब भी आप कटिंग करें उसका फर्टिलाइजर बनाया है और इसका खाने में भी उज़ किया जाता है इसकी लड्डू बनती है इसका हलुआ बनता है इसको गठिया में भी खाया जाता है सुगर में खाया जाता है बालों में लगाया जाता है बहुत सारा इसका ऑफिन फ्रेंट में भी लगा हुआ है तो वस आज कर मेरा यह चोटा से वीडियो था किस प्लांट को अगर आपने नहीं लगाया है तो कहीं से अपने दोस्तों कहां से लेकर स्नेक प्लांट में इसके पतियों में ही पानी यह इस टोर रहता यह देख सकते हैं DR इसका जेल भी निकाल के खा जाता कई लोग तो इसका जेल निकाल के और प्रतिदीन खाते हैं तो यह प्लांट बहुत ही ज्यादा मेडिशनल है जैसा कि आप देख रहे हैं तो आई होप कि आईसके वीडियो मेरी आपको अच्छी लगी होगी और अच्छी लगी होगी मेरी वीडियो तो एक लाइक जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स और पहली बार मेरे वीडियो पे हैं तो सब्सक्राइब भी कर दिजिएगा बेल आइकन के साथ और शेयर करना तो चलिए हम अब एक अध प्लांट को लगा के भी आपको दिखा देते हैं वैसे तो लगाना बहुत ही असान है लेकिन हम आपको लगा के भी देते हैं कुछ भी नहीं करना है बारिस आज कल रोज हो रही है हमारे हां तो मिट्टी एकदम गिली है तो बस इसी में हैसे होल बनाके इसको लगा देंके चीए छोटे से प्लांट को ही लेत रहे हैं हम इन देखी है यह देखें पूसर और जबा दीजे आप यह आप यह लग गया तो लगाना भी इसको बहुत ही असान है देख सकते हैं और चोटे-चोटे से पॉट में ही ज्यादा आप लगाएं जब प्लांट निकले तो सही रखता है कि यह देखे इस तरीके से इसको डाल दीजिए हुल बनाके और दबातेजिए तो बहुत सारा बड़े प्लांटर में लगा था तो मैंने निकाल के और अपने महलेम सब को दे दिया और यह देखे फ्रेंड्स की ड़े इसके अंदर जा रहा है तो इसको मैं अभी हटा देंगी और इसमें लगा दूँ आज में देखे काई भी लग गए हैं तो चले हम इसमें फिर बार में लगाएंगे और यह दोनों में रहने आपको लगा के दिखा दिया है फ्रेंड्स की लगाना भी बहुती असान है और गीली है इसलिया सी लग रही है तो है ना असान लगा ना फ्रेंड्स तो बाय बाय मिलते हैं फिर अगले वीडियो में